मोवी शुरू होती है और हम देखते हैं एक फैमिली को इसमें चार लोग शामिल होते हैं आदमी कीटा उसकी बीवी जुन्सू बेटी कीजन और बेटा कीवो वो लोग एक छोटे से बेस्मेंट में रह रहे होते हैं इन लोगों को सर्वाइव करने के लिए बहुत मेनत करनी परती थी कि इनके फाइनेशली हालत बहुत खराब थे और अपना घर चलाने के लिए पीजा के बॉक्स बनाने का काम करती थे मगर घर का खर्चा चलाने के लिए ये काम उनके लिए काफी नहीं था पिर एक दिन कीवो का दोस्त जो उसके साथ उनिवस्टी में पढ़ता थ उनके घर पर आता है वो कीवो को एक पत्थर देता है और कहता है कि मेरी दादा नहीं तुम्हारी लिए भेजा है आम तोर पर उस पत्थर को बहुत खास समझा जाता था और उसके बारे में ये ख्याल था कि जिसके पास भी वो पत्थर होता है उसे खुश्या मिलते हैं और उसके हालात अच्छी हो जाते हैं कीवो अपने दोस्त को अपनी financially हालत के बारे में बताता है जो कि ठीक नहीं है उसका दोस्त उसे कहता है कि मैं study के लिए out of country जा रहा हूँ जिस लटकी को मैं tuition पढ़ाता था तुम उसे English पढ़ा दे पिर कीवो उस जगा पर चला जाता है जहां उसने tuition देने होती है वो घर काफी बड़ा और काफी खुबसूरत होता है और वो family काफी rich होती है और family का नाम park family होता है इस family में भी चार लोग होते है husband wife और उनके दो बच्चे एक बेटा और एक बेटी बेटी वो जिसका नाम दाहाई होता है जिसे tuition पढ़ाना होता है वहाँ पर एक maid भी होती है जो काफी अटसे से वहाँ पर काम कर रही होती है कीवो एक demo class देता है जिसमें दाहाई की मदर भी उसके साथ बैठ जाती है वो कीवो से satisfy हो जाते है और उसे काम दे देते है पिर कीवो को पता चलता है कि उस दड़की के छोटे भाई दासॉम को पेंटिंग का बहुत शोक है इस मकसद के लिए उन्होंने बहुत सी teachers को हायर किया था लेकिन कोई भी permanent नहीं रुकी कीवो सोचता है कि मेरी बहन artistic है तो मैं उसे इसका painting picture बना देता हूँ पिर वो दासॉम को दासॉम की मदर से बात करता है कि मेरी एक कजन है जो artistic है मैं मश्वरा देता हूँ कि आप उसको हायर कर ले सॉम की मतर ये सुनकर राजी हो जाती है और अगले दिन की वो अपनी बहन को जैसिका नाम की लड़की बनाकर इंट्रोड्यूस करवाता है असली नाम इसलिए नहीं बताता है ताकि किसी को शक ना हो कि वो दोनों बहन भाई है और कीजन जैसिका बनके उस बच्ची की आर्ट इट्र बन जाती है और कहती है कि मैं आर्ट थाइरपिस्ट भी हूँ और अपनी बातों से उन लोगों को इंप्रेस कर लेती है अब ये दोनों बहन भाई उन दोनों बहन भाई के टीचर्स बनके काम करने लगती है और जब जैसिका की पहली किलास होती है तो उस घर के मालिक यदि सौम की फादर भी वहाँ पर पहुँच जाती है और अपने driver को कहता है कि वो जैसिका को घर छोड़ा है और वो ऐसा ही करता है driver जैसिका को घर छोड़ने का कहता है यई। काफी देर हो चुकी होती है जैसीका ड्राइवर को कहती है कि आप मुझे मे breeding अट्रो स्रेशन पर ही ड्राइवर कर दीचीए और ड्राइवर उसे वहें ड्राइवर कर देता है और जैसीका जब गाड़ी में बैठी होती है तो जान भूच कर अपनी पैंटीस गारी में चोड़ देती है वो ऐसा इसलिए करती है ताकि उनकी honor को शक हो जाए कि उनका driver सहीं नहीं है और जब उनकी honor को वो panties मिलती है उन्हें शक हो जाता है कि हमारे driver और हमारे बेटी की art teacher की दर्मियान को चल रहा है और ये वो अपनी बीवी से discuss करता है फिर उसकी बीवी जैसिका से उस रात की बात पूछती है जब driver ने उसे drop किया है जिस पर वो कहती है कि मैं घर की बजाए मैट्र स्टेशन पर उतर गई थी जिस पर घर की honor satisfied हो जाती है और वो जैसिका को जाने का कहती है और इसके बाद वो अपनी driver को नौकरी से निकाल देती है जैसिका ने ये सब इसलिए किया होता है क्योंकि वो driver के जगा पर अपने father को लाना चाती है फिर वो लोगों को suggest करती है कि मेरे father के भाई के driver है जो काफी अच्छे driver है आप उने रख लें और फिर वो अपने father को father के भाई का driver कहकर introduce करवाती है इसकी father को भी नौकरी मिल जाती है और वो तिनों बाप, बेटी, बेटा वहाँ पर नौकरी करना शुरू कर देती है वो लोग बहुत अंजान बन के काम कर रहे होते हैं ताके उनकी honors को शक्त न हो कि वो दोनों बेहन भाई और वो उनके father है फिर हम देखते हैं कि कीवो जब दाहाई को tuition पढ़ा रहा होता है तो वो एक दूसरे को फसंद करने लगते हैं कीवो और कीजन अपने मदर को भी उस घर में काम दिलवाना चाहते हैं और इस मकसद के लिए उन्हें उस मेड को वहां से निकलवाना था जो कर इतना असान नहीं था वो एक plan सोचते हैं पीच के उपर जो powder होता है उससे किसी भी इनसान को अलर्जी हो सकती है और वो ऐसा ही करते हैं जब वो मेड डोग से खेल रही होती है तो वो powder उस पर दीरा देते हैं जिससे उसको शदीद allergy हो जाती है और वो hospital चली जाती है और जब वो hospital होती है तो कीव हुए भी मैंने उस लेडी की बाते सुन दी है उसे टीबी है लेकिन उसकी मालकन उस बात पर यकीन नहीं करती है फिर वो अपनी बेटी की जन को मैसे ड्रॉप करता है कि हम तीन मिनट तक घर पहुंच रहें मैसेज देखते ही की जन दुबारा से पीच का वो पावडर मेट प होता है टीशू पर वो सॉस गिरा देता है और अपनी मालकन को दिखाता है जिससे उसी एकिन आ जाता है कि मेरा ड्राइवर ठीक कह रहा था कि उस मेट को टीबी है फिर वो अपने ड्राइवर को कहती है कि तुम इस बात का जिकर अपने मालक से ना करना वरना वो काफी खु लुक के तोर पर इंट्रोडियूस करवाता है, और बिल आखिर उसकी बीवी को भी नौकरी मिल जाती है, और फिर वो चारों लोग एक ही फैमिली में काम कर रहे होते हैं, और किसी को शक भी होने नहीं देती हैं, कि वो एक ही फैमिली से हैं, बड़ी चलाकी से वो अपने नाम चेंज करके रह रही थी, उन लोगों की हलात काफी बदल चुकी होते हैं, भरीबी से उन लोगों की हलात काफी अच्छी हो जाती है, अच्छा खाने को मिलता है, और अच्छी पे ले रहे होते हैं, फिर दस ओम का बर्ड़े होता है, और पार्क फैमिली उसे सेलिब्रेट क खड़ी होती है। वो कहती है कि मेरा कुछ समान वहां पर रह गया है जिसे मैं लेना चाहती है। जुनसुक उसे अंदर आने देती है और फिर वो लेड़ी बेस्मेंट में चली जाती है। काफी टाइम गुजनने के बार भी वो लेड़ी बाग पीस नहीं आती जिस पर जुन हगीकत में वो उसका हस्बेंट होता है। उसे यहाँ पर चुपा कर रखा होता है। उसे यहाँ पर तकरीबन साड़े-चार साल हो जाते है। पाक फैमले को इस बारे में नहीं पता ह necesita क्योंकि उनसे पहले जो फैमले यहाँ रह रही थी वो उन्हें नहीं बताती है। और ये लेड़ी का फिरसे से यहां काम कर रही होती है ये सब जाती है कि यहां एक हुफ्या रास्ता है उसने अपने हस्बेंट को यहां इसलिए चुपाया होता है क्योंकि उसके सर पर कुछ करजा होता है जिसको अगर वो नहीं उतारेका तो लोग उसे मार दें फिर वो मेड जुन्सु को कहती है कि तुम हफ्ते में एक मर्कबा मेरी हस्बेंट को खाना दे दिया करो यहां पर फिज अवेलिबल है इसके बदले में मैं तुमें पे कर दूँ जुन्सु का हस्बेंट बेटा बेटी सीडियों से यह बाते सुन रही होती है उन में से किसी का पाउं स्लिप होता है हो तिनों सामने आकर गिर जाती है यह देखकर वो मेंड वीडियो बना लेती है और की वो कहता है पापा मेरा पाउं और यह बी वीडियो मेरी कार्ड़ हो जाता है उसी पता चल जाता है कि यह चारों ऐसे यहान पर नौकरी हासित की है। यह वीडियो वो घर के मालकन को सैंड करने का कहती है, जिस पर जूनसुक उसे काफी मिनतें कर रही होती है, और उस चारों उस टेबल की बी, जिस पर वो पार्टी कर रही हो. जिस रही हैं, उस गिजारों टोनों हजबसर इस का फोन होता है वो कहती है कि तेज बारिश की वजए से ट्रिप कैंसल हो गई है और हम आठ मिनट तक वापीस आ रहे हैं और वो उसे खाना बनाने का बोलती है और आठ मिनट तक उन्हें घर का सारा समान भी सेट करना था काल की दुरान वो तीनों दोनों हस्पेंट वाइफ का मुँ बन करके खड़े होते हैं फिर वो लोग उन्हेस्पेंट वाइफ को बांद कर दुबारा बेट्समें में छोड़ाते हैं और उसके बाद सफाई करना शुरू कर दीते हैं और ठीक आठ मिनट के बाद वो फैमिली घर पर आ जाती है और वो लोग घर की सफाई भी कर च तब उसने एक भूत को देखा था लेकिन वह भूत नहीं होता वह उस मेड का हैस्बेंड होता है और यह लोग समझते हैं कि शायद वह कोई बारिश हो रही होती है और उनका बेटा दासौं कहता है कि आज रात में बाहिर सूंगा और वो टेंट लेकर बाहिर बैठ जाता है एक भात कहले व सायदाधे काौट Алशन door को गहर करकास सरस्ट वह समयल के नागवार ऑती है जिसको अगवार कि शायद नामुम्किन, वह सच कह रहा होता है तो जillyघ लोग रहे होती हें Pan-गार्विज एरिया होता है यह लोग वहाँ पर टॉयल्ट्स करते है इस वज़ा से इस घर के सारी लोगों की जिसम में कपड़ों में एक गंदी सी बू आती है। और यह सब बातें वो लोग भी सुन रहे होते हैं। उन्हें बुरा लगता है क्योंकि एक बार दा सौम ने ये बात कही थी कि मेरी टीचर में से स्मेल आती है और वैसे हमारे ड्राइवर और मेड में से भी आती है। फिर वो लोग अपना सौम अपना टॉवल चेंज करने का सोचते हैं लेकिन ये उनकी जिसम की स्मेल नहीं होती है बलकि उस घर की होती है जहां पर वो रह रहे होती है। और जब वो दोनों सो जाते हैं तो ये सोफे के नीची से निकल कर अपने घर में अपनी बेस्मेर में आ जाते हैं। बहुत तेज बारिश हो रही होती है और जब वो अपने घर में पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि उनका सारा घर पानी से बढ़ चुका है। गर की खिड़की कुली रहने की वज़े से सारा पानी अंदर आ जाता है और अब वो जगा रहने के काबिल नहीं रहे फिर वो एक जगा जाते हैं जहां बहुत से लोग सो रही होते हैं और वो लोग भी अपनी रात वहीं गुजारते हैं कि जनको घर की माल किंग की कॉल आती है, तो कहती है कि हमारी बेटे की बढ़ दे है, आप उसकी टीचर है, आपको आना चाहिए जिससे उसे बहुत खुशी हो, और वो कीवो को भी बुला लेती है, जो कि उसकी बेटी का टीचर होता, फिर वो बजार में शॉपिंग करने जाती है और जब वो गाड़ी में बैटी होती है तो उसके ड्राइवर में से एक अजीब किसम की स्मेल आ रही होती है और वो अपने नाग पर हात रख लेती है जिस पर उसके ड्राइवर को काफी बुरा लगता है क्योंकि वो नहीं चाहत आपको यस कहते हुए सर ही ला देती है लेकिन वो इन में से एक नहीं होते और वो सोचता है कि बेस्मेंट में जो लोग हैं अगर वो उपर आ गए तो इनका राज फाइश हो जाएगा और फिर उन्हें नौकरी से भी हाथ धूना पड़ेगा फिर वो कुछ सोचते हुए व बहाग कर उपर आने की कोशिष करती है जिस पर जून्सुक उसे टांग मारती है वो गिर जाती है और मर जाती है उन चारों को भी इस बारे में पता नहीं होता कि वो नीचे पहुँँचा है और उसके हाथ में वही पत्थर होता है लेकिन वो बड़ी चलागी से चुपके स जाकर उस पत्थर को उठा लेता है वो उन दोनों को मारने आया था तकि उनका रास कभी भी उनके सामने ना खुले क्योंकि वो अपनी फैमली को बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है और वो आइस्ता आइस्ता करके आगे बढ़ता है उस मेट का हैस्वेंट जो अपने आपको खुल चुका होता है कीवो के गले में रसी डाल कर उसे गसीडता है और उस रसी को एक जगा पर अटका देता है और फिर वो वही पत्थर उठाता है वो कीवो को पत्थर से मारने लगता है लेकिन नहीं मारता वो वहाँ से बहब जाता है लेकिन बेस्मेंट से घिर जाता है और वापी साथ कर वो उसे काफी जखमी कर देता है फिर वो पार्टी वाली जगा पर पहुँच जाता है फिर उसकी नजर पढ़ती है कीजन पर जो केक लेकर दासौम की तरफ जा रही होती है और वो फॉरान उसे पहचान लेता है वो उस चाकू से कीजन के सीने पर वाल करता है जिससे वो काफी जखमी हो जाती है कीजन के फादर उसके जखम को दबाते हैं ताकि खून ज्यादा ना बहे लेकिन उसका जखम काफी गहरा होता है जुनसुक ये देखती है कि उसने मेरी बेटी पर हमला किया है और वो उसकी तरफ बढ़ती है और उन दोनों के तर्मियान शदीद लडाई हो जाती है और इस लडाई में जुनसुक उस आदमी को मार दे अब घर का अनर अपनी चाबी लेना चाता है जो कि उस मरे हुए आदमी के नीचे पड़ी होती है और वो चाबी जब निकाल रहे होते है तो उने काफी स्मेल आती है और वो मूपर हाथ रख लेती है और जब उनका ड्राईवर उने ऐसा करते हुए देखता है तो उसकी चेहरे के तासुरात बदल जाती है वो शदीद घुसा था वो चाकू उठाता है और उस चाकू से मालिक पर वार करता है कीटक ऐसा इसलिए करता है क्योंकि उनके मालिक को चाबी चाहिए थी थाके वो अपने बेटे सौम को हस्पिटल लेकर जाए क्योंकि वो भी होश होता है और दूसरी तरफ उसकी अपने बेटी भी मर रही होती है लेकिन उसके बारे में उने कोई ख्याल नहीं आता केटिक अपने मालिक को काफी हरानी से देखता है क्योंकि जब वो पुरानी मेट के हैस्बेंट की नीची से चाब भी निकार रहे थे वो नाग पर हाथ रख लेते हैं जिससे उसे बुरा लगता है क्योंकि उसकी जिसम में से भी सेम बैसी समय ला रही होती और वो खुद को उस आदमी के साथ रिलेट कर लेता है अब उसे इस बात का एहसास हो जाता है कि हम जैसे लोगों को ये लोग हकारत की नजर से देखते हैं इस तंग नजर देखने की वज़े से वो ने चाकू से मार देते हैं और उसके बाद वो ड्राइबर गाइब हो जाता है की जन मर जाती है और की वो बच जाता है लेकिन उसकी mental abilities disturb हो जाती है फिर उन मा बेटे पर दोके, चाल बाजिक और साज़िश का केस चलता है लेकिन court उन्हें कोई सजा नहीं देता कुछ instruction देता है और चोड देता है पार्क फैमिली वो घर सेल कर देते हैं और जर्मन फैमिली उन्हें खरीद लेती है वो लोग इस घर के history के बारे में नहीं जानते थे और उसके basement में आज भी के टिक होता है यानि वो driver क्योंकि वो अपने मालिक को मालने के बाद यहाँ पर आकर चुप जाता है और किसी को पता नहीं चलता और फिर वो मोट्स कोड के जरिए यानि light on off करके वो अपने बेटे को यह message देना चाहता है कि वो आज भी जिन्दा है और यहाँ पर चुपा हुआ है मोट्स कोड बिसिकली एक signal समझा जाता है जो दो लोगों को आपस में communicate करता है जो किसी को message भीजने की facility रखता है उस बलब कि थूँ वो signal ऐसे भीजता है कि उसके father आज भी जिन्दा है और उसी basement भी है और उसे इस बात का पश्टावा होता है कि उन्होंने पाक family के honor को मार दिया और वो उनकी स्वीर के सामने जाकर apologize करता है फिर कि वो कहता है कि एक दिर मैं बहुत पैसे कमाऊंगा और हम वो ही घर खरीद लेंगे और basement में तुम उपर आना और हम वहीं पर तुम्हारा इंतजार करेंगे ऐसा हो जाता है कि वो घर खरीद लेता है और केटिक उस basement से बिला खौफ बाहिर आजाता है अपनी family से मिलता है लेकिन ये सब कुछ उसकी एक सोच होती है हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं होती और यहीं पर movie end हो जाती